सो हेलो दोस्तों, ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ? ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਮੇਰੇ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ 'ਚ। सो गाइस, जैसा कि इस वीडियो के थंबनेल पे आप देख के आए होंगे, इस वीडियो में हम क्या बात करेंगे, बात करेंगे एमबीए के बारे में, कहाँ से सीजीसी के बारे में। तो सीजीसी एक ऐसा कॉलेज है जहाँ पे आप एमबीए कर सकते हैं बहुत ही सस्ते रेट में, मतलब सबसे कम फीस अगर आपको एमबीए की मिलेगी तो सिर्फ सीजीसी के यहाँ पे मिलेगी, जहाँ पे आपको एक अच्छी प्लेसमेंट भी मिल जाती है और आपको एमबीए की डिग्री भी मिल जाती है और पढ़ाई भी ऑलमोस्ट ठीक ठाक ही है। तो जैसे कि अगर आपने कोई डिग्री की, आप एमबीए भी करना चाहते हैं लेकिन आपको पैसे की प्रॉब्लम है या आपका बजट कम है या आप थोड़ा सा बजट फ्रेंडली जाना चाहते हैं, एमबीए भी करना चाहते हैं, तो ये कॉलेज आपके लिए सबसे बेस्ट है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे सीजीसी के बारे में। सीजीसी की फुल फॉर्म क्या है? Chandigarh group of colleges. Chandigarh group of colleges के अंदर दो कॉलेजेस आते हैं, वैसे तो तीन कॉलेजेस आते हैं, एक है CGC Landran, CGC Jhanjeri and CGC Gharuan. CGC Gharuan है वो, वो एक चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी के नाम से जाना जाता है, तो वो थोड़ा सा महंगा है इसे क्योंकि वो एक चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी है, लेकिन ये तीनों ही जो कॉलेजेस हैं, जो यूनि-, जो यूनिवर्सिटी है वो एक ही ऑनर की है। तो यहाँ पे हम स्पेशली बात करेंगे जो दो कॉलेजेस सीजीसी के अंडर आते हैं, जो कि चंडीगढ़ ग्रुप ऑफ कॉलेजेस के अंदर आते हैं, जो कि CGC Jhanjeri and CGC Landran. इन दोनों ही कॉलेजेस में जो आपकी एमबीए की फ़ीस है वो बहुत ही ज़्यादा कम है। तो इस वीडियो में जैसे कि आप आ-, अगर आ-, आगे बढ़ेंगे तो मैं आपको बता देता हूँ कि हम क्या-क्या बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे सीजीसी की कौन-कौन सी ब्रांचेज है, सीजीसी कौन-कौन सी लोकेशंस पे है ना, सीजीसी कहाँ पे है, कहाँ पे लोकेशन का मतलब सीजीसी का फीस स्ट्रक्चर क्या है, सीजीसी की टोटल फीस कितनी लगेगी, आपकी एडमिशन्स कैसे होती है, एडमिशन का क्राइटेरिया क्या है, स्कॉलरशिप्स क्या है, आपकी प्लेसमेंट क्या है, एवरेज प्लेसमेंट क्या है, और एमबीए वर्थ रहेगा सीजीसी से करना है या नहीं, और उसके बाद आपका हॉस्टल का क्या प्राइजेज है, पीजी का आपका कितना रेंट वगैरह आ जाएगा, और लास्ट और सबसे not the least subscribe करना चैनल पे, क्योंकि इस साल की ये 2023 की सबसे पहली वीडियो है जो एमबीए हम सीजीसी के ऊपर बना रहे हैं। इसके बाद कॉन्टिन्यूसली अब चैनल पे वीडियोस आनी शुरू हो जाएंगी, जो कि एमबीए चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी के ऊपर भी आएगी, एमबीए एलपीयू के ऊपर भी आएगी, एमआईटी के ऊपर भी आएगी। तो एमबीए हम डिफरेंट डिफरेंट कॉलेजेस के ऊपर इवेल्युएट करेंगे, कितना फीस है, क्या सब रहेगा। तो अगर आप एमबीए करना चाहते हो चैनल को सब्सक्राइब करके रखना। की पॉइंट्स मैंने आपको सारे बताई दिए कि इस वीडियो में हम आगे आगे क्या डिस्कस करेंगे, और हम जो भी डिस्कस करते हैं ऐसे ही नहीं करते, हम पीपीटी के थ्रू और वेबसाइट के थ्रू डिस्कस करते हैं, ताकि जो भी मैं आपको बताऊं वो फैक्ट्स रहे, ऐसी हवा में बातें ना रहे, आपको भी पता लगे कि ये सब इन्फॉर्मेशन मुझे कहाँ से मिल रही है या आप कहाँ से देख सकते हैं या आप कहाँ से वेरीफाई कर सकते हैं। तो सबसे पहली बात जो आती है सीजीसी की कौन-कौन सी ब्रांचेज है। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया सीजीसी की तीन ब्रांचेज है, इनमें से दो ऐसी ब्रांचेज है जो सबसे सस्ती हैं, जैसे कि CGC Landran and CGC Jhanjeri. जो सीजीसी कड़ुआ है वो ऑल्सो चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी के नाम से जाना जाता है, जो कि थोड़ा महंगा है इन दो कॉलेज से, थोड़ा नहीं बहुत महंगा, डबल महंगा है। जैसे कि आपको मैं ऑनलाइन दिखा भी देता हूँ। यहाँ पे अगर आप सर्च करेंगे गूगल पे जाके C G C, C G C branches, तो आप देखेंगे three different institutions under CGC, एक CGC Landran, CGC Jhanjeri and Chandigarh university. तो चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी इन दोनों यूनिवर्सिटी से डबल महंगी है क्योंकि एक यूनिवर्सिटी है। तो हम फोकस करेंगे सीजीसी लांडरा और झंझेड़ी के ऊपर। जो भी इन्फॉर्मेशन दूंगा एमबीए के बारे में वो लांडरा और झंझेड़ी के लिए वैलिड होगी, चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी के लिए बिल्कुल वैलिड नहीं होगी, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैंने आपको बता दिया ये ब्रांचेस का। उसके बाद आती है सीजीसी की लोकेशंस क्या है। तो जो सीजीसी लांडरा और सीजीसी झंझेड़ी है, इन दोनों में दस किलोमीटर का डिफरेंस है, और जो सीजीसी लांडरा है वो चंडीगढ़ से सिर्फ दस, दस किलोमीटर दूर है। चाहे आप अगर देखना भी चाहें तो मैं आपको दिखा भी देता हूँ। जैसे आप सर्च करेंगे ऑनलाइन सीजीसी लांडरा, डिस्टेंस फ्रॉम चंडीगढ़, तो ये अप्रॉक्सीमेट 10 किलोमीटर का डिस्टेंस है सिर्फ, है ना। अगर आप जाके मैप्स में जाके देखेंगे तो चंडीगढ़ से बहुत पास पड़ जाती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक थर्टी मिनट्स का ये डिस्टेंस है और यहाँ पे फोर्टीन किलोमीटर है ना। तो फोर्टीन किलोमीटर का ये डिस्टेंस रहेगा आपका चंडीगढ़, मेन चंडीगढ़। जैसे आप रेलवे स्टेशन से अगर आप हम सर्च कर लेते हैं चंडीगढ़ रेलवे स्टेशन से आ रहे हैं तो आपको कितना दूर पड़ेगा। तो जो और जो आप इसकी बात करते हैं चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी, ये तो रेलवे स्टेशन से बहुत ही ज़्यादा दूर है, लेकिन कंपैरेटिवली जो सीजीसी है वो एक बहुत ही अच्छी लोकेशन पे। लांडरा, लांडरा क्या है? लांडरा एक विलेज का नाम है जहाँ पे यूनिवर्सिटी है जो कि चंडीगढ़ के बिल्कुल पास है। उसके बाद सीजीसी लांडरा से आगे दस किलोमीटर आगे जाके cgc jhanjeri आता है, तो वो थोड़ा सा लांडरा से और आगे जाके। तो ये होगी आपकी लोकेशंस वगैरह, आप देख सकते हैं बाईस किलोमीटर का डिस्टेंस है। यहाँ पे सीधी बस चलती है। अगर आप यहाँ पे चंडीगढ़ बस स्टैंड पे है, वहाँ से आप चंडीगढ़ बस स्टैंड से लांडरा की बस लेंगे। लांडरा अप्रॉक्सीमेट वो बीस पच्चीस मिनट लेगी आपको चंडीगढ़ बस स्टैंड 43 बस स्टैंड से या 17 बस स्टैंड से लांडरा छोड़ देगी, सिर्फ बीस रुपये में आप पहुँच जाएंगे। तो ये आपकी लोकेशंस हो गई। उसके बाद सीजीसी का फ़ीस स्ट्रक्चर क्या है, तो यहाँ पे हम स्पेशली बात कर रहे हैं एमबीए का, लेकिन मैं आपको टोटली वेबसाइट से बता देता हूँ आप कौन कोई भी कोई भी कोर्स का जो है फ़ीस स्ट्रक्चर कैसे देख सकते हैं। तो ये रहा आपका सीजीसी का फ़ीस स्ट्रक्चर वगैरह ना। तो ये सब अगर इन्फॉर्मेशन में आपको कोई भी दिक्कत आती है ना, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारी टीम के जो लिंक्स वगैरह, इंक्वायरी फॉर्म्स वगैरह, कॉल नंबर्स या व्हाट्सअप नंबर्स दिए हुए हैं, जिससे अगर आपको किसी भी पॉइंट पे कोई भी डाउट आता है तो आप उन पर मैसेज वगैरह करके पूछ सकते हैं कि मुझे ये समझ नहीं आ रहा, वो समझ नहीं आ रहा। जैसे यहाँ पे ना थोड़ी वेबसाइट में देखना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, तो यहाँ पे वैसे मैंने डायरेक्ट लिंक भी लिखा है, अगर आप ये वाला लिंक यहाँ से अपनी किसी भी ब्राउजर पर कॉपी करेंगे तो आपको cgc landran का फीस स्ट्रक्चर मिल जाएगा। बट अगर आपको फिर भी नहीं मिलता है फीस स्ट्रक्चर या आपको कोई भी चीज़ समझने में दिक्कत आ रही है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक्स दिए हुए हैं, उन लिंक्स पे आप कॉल करके या व्हाट्सएप करके बात कर सकते हो और पूछ सकते हैं अपने डाउट्स वगैरह, ठीक है। तो उसके बाद अभी फीस स्ट्रक्चर ये वाला लिंक है, अगर आप ये वाले लिंक पे जाएंगे वेबसाइट पे तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। ये रहा देखो, ये सेम लिंक मैंने यहीं से कॉपी करके वहाँ डाल दिया, ये वाला आप लिंक लिखेंगे तो फीस स्ट्रक्चर आ जाएगा। इस फीस स्ट्रक्चर में यहाँ पे जितने भी कोर्सेज है कंप्यूटर साइंस की कितनी फीस है देख सकते हैं फर्स्ट सेमेस्टर में। यहाँ पे आप देख लीजिए ड्यूरेशन लिखी हुई है फर्स्ट सेमेस्टर सेकंड सेमेस्टर, यहाँ पे बीटेक की फीस लिखी हुई है। तो यहाँ पे हम स्पेशली बात कर रहे हैं एमबीए की, तो नीचे आऊँगा मैं एमबीए के यहाँ पे कहाँ है, ये रहा आपका एमबीए। एमबीए में अब क्या है आपका दो साल का ये कोर्स है, क्योंकि ये ड्यूरेशन का कॉलम था। उसके बाद आपकी जो नहीं ये रहा एमबीए की आपकी दो साल का ये कोर्स है। फर्स्ट सेमेस्टर की आपकी जो फीस रहेगी वो रहेगी फोर्टी नाइन थाउजेंड और सेकंड सेमेस्टर के बाद जो आपकी फ़ीस रहेगी वो रहेगी forty seven thousand five hundred rupees. तो सिर्फ फर्स्ट सेमेस्टर में आपकी फोर्टी नाइन थाउजेंड रुपीज़ है, उसके बाद जो आपकी फ़ीस रहेगी वो रहेगी forty seven thousand five hundred rupees, है ना। देख सकते हो ऊपर फर्स्ट सेमेस्टर में आपकी इतनी फीस रहेगी, सेकंड सेमेस्टर ऑनवर्ड आपकी उतनी फीस रहेगी। तो देख सकते हैं इस इतनी सस्ती एमबीए आपको ना अगर कॉलेज में जाके करनी है कोई भी कॉलेज नहीं देगा। अगर आप चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी की बात करेंगे एमबीए की फ़ीस है एक लाख छः हज़ार रुपये नॉर्मल भी, अगर आपको वेरीफाई भी करना है तो आप वेबसाइट पे जाके कर सकते हैं। किसी और कॉलेज में भी जाएंगे ना तो सबसे सस्ती एमबीए आपको जो मिलेगी करनी है आपको कॉलेज में जाके करनी है, ये डिस्टेंस एजुकेशन नहीं है, कॉलेज में फिजिकल क्लासेस लगेंगे, सब कुछ फिजिकली होगा। तो ये अप्रॉक्सीमेट आपको मिल जाएगी, देख सकते हैं आपकी कितनी forty seven thousand, forty seven thousand rupees है। तो उसके बाद अगले सेमेस्टर से कहाँ गई आपकी एमबीए, ये रही फोर्टी नाइन थाउजेंड आपकी पहले सेमेस्टर में है, उसके बाद forty seven hundred five hundred rupees आपके अगले सेमेस्टर से। तो उसके बाद अगर हम आगे जाएंगे तो यहाँ पे अगर हम आपकी अगला पॉइंट क्या हमको डिस्कस करना है, एडमिशन हो गई या नहीं आपकी फ़ीस स्ट्रक्चर हो गई, उसके बाद आपकी एडमिशन कैसे कितनी होगी, तो की पॉइंट्स में देखते हैं। एडमिशन हो गई आपकी, टोटल फीस स्ट्रक्चर कैलकुलेट कर लेते हैं। यहाँ पे आपका फीस स्ट्रक्चर मैंने बता दिया। तो अगर आपकी यहाँ पे हम जैसे देख लेते हैं कितनी फ़ीस लगेगी आपकी, आपके सामने ही मैं कैलकुलेट करके बता देता हूँ। यहाँ पे आपको थोड़ा सा एक चीज़ और बता देते हैं जो नहीं है यहाँ पे। यहाँ पे टू टू थाउजेंड रुपीज़ आपकी पर सेमेस्टर, पर सेम टू थाउजेंड रुपीज़ आपकी एग्ज़ाम फ़ीस भी लगेगी। तो यहाँ पे अभी हम इन सबको कैलकुलेट कर लेंगे। तो यहाँ पे अगर हम पहले यहाँ पे हम देख लेते हैं टोटल हमारे कितने दो साल का कोर्स है, तो आपके कितने हुए, चार सेमेस्टर्स हुए, जिसमें से आपके तीन सेमेस्टर की फ़ीस क्या है, forty seven five hundred plus two thousand. तो इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे हम थ्री से, उसके बाद हम प्लस कर लेंगे इसमें फोर्टी नाइन थाउजेंड जो आपके पहले सेमेस्टर की फ़ीस है, उसके बाद हम प्लस कर लेंगे इसमें जो फर्स्ट सेमेस्टर की आपकी एग्ज़ाम फ़ीस है। तो टोटल फ़ीस आपकी लगी one lakh ninety nine thousand five hundred rupees. तो टू लाख रुपीज़ में आपकी क्या हो जाएगी यहाँ पे, टू लाख रुपीज़ में आपकी पूरी एमबीए की फ़ीस है चार सेमेस्टर्स की। तो देख सकते हैं इस दो लाख रुपए तो यार मतलब जो आप बड़े कॉलेज में जाएंगे ना तो दो दो लाख रुपए तो आपकी सिर्फ उसकी फ़ीस है, कॉलेज की फ़ीस है। तो यहाँ पे हम लिख भी देते हैं आपका टोटल कितना लगेगा, one nine double nine five zero rupees four sems total MBA fees. तो ये लग गई आपकी टोटल फीस, जो सिर्फ आपकी फ़ीस फ़ीस की है। अभी आपको वो हॉस्टल वगैरह का वो सब आगे आगे बताऊंगा। तो फीस स्ट्रक्चर हो गया। तो आपकी एडमिशन कैसे होती है, जैसे आप इस लिंक के ऊपर जाएंगे तो आपको एडमिशन वाला पेज मिल जाएगा सारा। इसको हम थोड़ा बंद कर देते हैं। तो उसके बाद अब जब आप जाओगे इस वाले लिंक पे जो मैंने आपको दिया है, देखिए CGC MBA वाला, तो यहाँ पे आपको MBA के बारे में सब कुछ मिल जाएगा। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहेगा। तो यहाँ पे हम जैसे ही नीचे आएंगे तो ये लिखा हुआ है आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। तो ये ड्यूरेशन है दो कोर्स का। एलिजिबिलिटी क्या है, all those candidates who have passed bachelor degree of minimum three years in any discipline from any recognise university can apply for MBA. मतलब आपको मिनिमम तीन साल का कोई भी बैचलर डिग्री का कोर्स किया होना चाहिए किसी भी ऐसी यूनिवर्सिटी से जो रिकॉग्नाइज्ड है, तो आपको यहाँ पे Direct Admission मिल जाएगी। यहाँ पे एडमिशन लेने के लिए आपको कोई एग्जाम नहीं देना, कुछ नहीं देना, आपकी डायरेक्टली एडमिशन हो जाएगी। यानी यहाँ पे कोई कैट या कुछ एग्जाम नहीं देना, आपको ऑनलाइन फॉर्म फिल करना, जैसे यहाँ पे लिखा है ना अप्लाई नाउ, जैसे आप अप्लाई नाउ के क्लिक करेंगे आपके सामने ये फॉर्म खुल जाएगा, आपको अपना नाम, नंबर, एड्रेस, यहाँ पे ओटीपी ये सब डालना, अप्लाई करोगे तो डायरेक्टली आपको एडमिशन मिल जाएगी। कुछ भी आपको ऊपर नीचे मतलब कोई एग्जाम नहीं देना, कुछ नहीं देना ना, सिर्फ आपको कोई भी आपके मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए, आपकी एडमिशन हो जाएगी। तो यहाँ पे एमबीए के बारे में बाकी सारी इन्फॉर्मेशन भी दे रखी है। एमबीए में आपको marketing, finance, human resource management, business analytics, ये सारी ऑप्शंस यहाँ पे करने के लिए मिल जाएगी।
उसके बाद यहाँ पे आपकी एडमिशन्स कैसे होंगी, स्कॉलरशिप डिटेल क्या है वो आपको चलो यहाँ पे स्कॉलरशिप डिटेल भी बता देता हूँ। तो यहाँ पे स्कॉलरशिप यार यूनिवर्सिटी की तरफ से कोई भी स्कॉलरशिप ऐसे डायरेक्टली नहीं दी जाती, क्यों? क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी फीस बहुत कम है, सिर्फ forty nine thousand rupees per semester fees है, तो इसके ऊपर स्कॉलरशिप क्या ही लगेगी। तो यहाँ पे अगर आप जाएंगे, लेकिन जो गवर्नमेंट की यहाँ पे जो पंजाब गवर्नमेंट की स्कॉलरशिप्स हैं या जो अपनी इंडिया लेवल की गवर्नमेंट स्कॉलरशिप, मतलब जिसको आप कहते हैं कि गवर्नमेंट स्कॉलरशिप्स है, वो आपको यहाँ पे मिल सकती है। जैसे कि यहाँ पे S C S C category के लिए स्कॉलरशिप्स हैं, तो ये स्कॉलरशिप वाले पेज के ऊपर जाके आप देख सकते हैं। ये स्कॉलरशिप वाला मैं लिंक ये भी आपके लिए दे देता हूँ, यहाँ पे स्कॉलरशिप्स वाले कॉलम में हम पेस्ट कर देते हैं। तो ये अगर आप इस लिंक के ऊपर जाएंगे तो आपको स्कॉलरशिप्स वगैरह के बारे में सर्च करने को मिल जाएगा। यहाँ पे सारी लिखी हुई है स्कॉलरशिप कौन कौन सी अवेलेबल है किसके लिए, तो एस सी एस सी कैटेगरी के लिए जिनकी इनकम 2.5 लाख से कम है उनके लिए सारी स्कॉलरशिप्स हैं। तो ये स्टेट वाइज भी लिखी हुई हैं सारी, तो ये सारी स्कॉलरशिप्स वगैरह आप ऑनलाइन जाके खुद ही देख सकते हैं। तो आपको स्कॉलरशिप के बारे में बता दिया। उसके बाद आपके अगर आपको एमबीए के बारे में पूरा ब्रोचर डाउनलोड करना है, यहाँ पे आप जैसे डाउनलोड ब्रोचर करेंगे तो ये आपको सारी डिटेल्स मांगेगा। जैसे ही आप सबमिट कर देंगे तो आपको व्हाट्सएप के ऊपर, आपकी ईमेल के ऊपर ये ब्रोचर डाउनलोड होकर मिल जाएगा। तो इसके बारे, इसके अंदर ये सारा एमबीए के बारे में क्या कितनी प्लेसमेंट्स है, क्या है, क्या फीस स्ट्रक्चर रहेगी, कौन कौन से सब्जेक्ट्स आपको पढ़ाए जाएंगे, वो सारा कुछ आपको यहाँ पे बता दिया जाएगा, ठीक है। तो उसके बाद अभी हम आते हैं यहाँ पे प्लेसमेंट्स पे। तो ये देखो यहाँ पे ये बटन है अप्लाई नाउ का और डाउनलोड प्रोसेस का, ये लिंक आपके सामने ऊपर दिख रहा है आपको। और अब यहाँ के इनके जो टॉप यहाँ पे रिक्रूटर्स आते हैं देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा सी सी डी आई है, डेकॉन आई है, डीकैथलॉन आई है, डिलॉइट आई है, फ्लिपकार्ट आई है रिक्रूट करने के लिए। अगर आप यहाँ पे देखेंगे ना कि आपको कैरियर अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पे लिखे हुए है कि आप क्या क्या कर सकते हैं, M B N H R candidates become H R, ये सब बन सकते हैं। फाइनेंस वाले के लिए ये सारी है। तो यहाँ पे इन्होंने आपको पूरा लिया है कि अगर आप N, M B H R में करते हैं तो आपके पास ये जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं, एम बी ए फाइनेंस में करते हैं तो ये जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं, और अगर आप एम बी ए मार्केटिंग में करते हैं तो आपके पास ये अपॉर्चुनिटीज़ हैं। तो ये जो एम बी ए ये जर्नल है, इसके अंदर आपको जो सेकंड ईयर में, जब आप सेकंड ईयर में हो जाएंगे तो आपको चूज़ करने का मौका मिलेगा कि आप किस स्पेशलाइजेशन में स्पेशली करना चाहते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे। लेकिन ये जो सारी कंपनीज आती हैं, आती है नौकरी डॉट कॉम, प्रैक्टिको, जोमेटो, तो ये इनके टॉप रिक्रूटर्स हैं जो आते आते हैं। तो अगर आप बात करते हैं बड़ी बड़ी कंपनीज़ की, वो यहाँ पे नहीं आती, जैसे कि आप बात करें गूगल, ये सब लोग। लेकिन आपकी जो मास रिक्रूटर्स हैं, मतलब अगर आप, आप यहाँ पे एडमिशन लेने आए हैं तो आपके लिए ऑल जो यहाँ पे बैंक्स है, H D F C bank, S B I bank, जितने भी बैंक्स वगैरह वो आपके प्लेसमेंट के लिए आते आते गारंटेड। उसके बाद मास रिक्रूट्स जैसे कॉग्निजेंट, विप्रो, इन्फोसिस है ना, ये सब, डिलॉइट, ये सब जो आते हैं, ये सब आपके मास रिक्रूट करने आते ही आते हैं हर साल। उसके बाद यहाँ पे आपको टॉप रिक्रूटर, ये जितने भी कंपनी के यहाँ नाम मेंशन किए, ये एशियन पेंट्स, ये सब आते ही आते हैं प्लेसमेंट्स के लिए। तो यहाँ पे आपको बहुत ईजिली प्लेसमेंट मिल जाएगी अगर आप एक अच्छे एवरेज स्टूडेंट हैं और आपके मार्क्स वगैरह अच्छे। यहाँ पे फिर से रिपीट कर रहा हूँ, आपके बैचलर्स डिग्री में, टेंथ में, ट्वेल्थ में, बैचलर डिग्री में और आपके यहाँ पे एमबीए में अच्छे मार्क्स होना बहुत ज़रूरी है अगर आपको प्लेसमेंट लेंगे। अगर आपके अच्छे मार्क्स नहीं है, आपका एकेडमिक रिकॉर्ड किसी भी टेंथ में हो, चाहे ट्वेल्थ में हो, चाहे डिग्री में हो, अच्छा नहीं है, तो आपको सीजीसी से भी प्लेसमेंट नहीं मिलेगी। सीजीसी में आने का मतलब ये नहीं कि प्लेसमेंट मिल जाएगी। प्लेसमेंट के लिए कंपनी ज़रूर आ रही है, Canara bank, C C D D, Decathlon, Deloitte, ये सब आएंगे प्लेसमेंट्स के लिए, बहुत कंपनी आएगी, लेकिन आपको प्लेसमेंट तभी मिलेगी अगर आप क्या अकेडमिक रिकॉर्ड अच्छा होगा और आपने एमबीए में अच्छा परफॉर्म किया होगा। उसके बाद अभी लास्ट पॉइंट जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो है कि एमबीए वर्थ रहेगी सीजीसी से या नहीं।
तो सबसे पहले जो फ़ीस वाइज है, अगर आपको पूरे यहाँ पे पंजाब में या कहीं भी और सबसे सस्ती एमबीए करनी है तो आपको सीजीसी में मिलेगी। तो अगर आपका बजट कम है तो एमबीए सीजीसी से करना बिल्कुल वर्थ रहेगा ना। उसके बाद अगर आप प्लेसमेंट्स की बात करते हैं तो प्लेसमेंट्स वगैरह भी यार यहाँ पे बहुत अच्छी है। अगर आप यहाँ पे एवरेज प्लेसमेंट्स की बात करें ना कि एवरेज पैकेज क्या है, तो आपको तीन से चार लाख का एवरेज पैकेज मिल जाएगा। आपकी एमबीए कितने में हो रही है? दो लाख में। अगर आपको यहाँ पे चार लाख का भी एवरेज पैकेज मिलता है, जो कि सबसे लोवेस्ट एवरेज पैकेज है, मतलब कि इतना तो ऑलमोस्ट सबको मिल ही जा रहा है, जो अच्छा एवरेज परफॉर्म कर रहे हैं उनको चार लाख का पैकेज तो मिल ही जा रहा है। तो आपने दो साल इन्वेस्ट किए यहाँ पे अप्रॉक्सीमेट दो लाख दो लाख की फ़ीस दी है। बाकी सब अभी टोटल हम कैलकुलेट करेंगे फ्लैट वगैरह के भी इस पॉइंट के बाद। तो आपने अप्रॉक्सीमेट मान लिए चार पाँच ही लाख दो साल में इन्वेस्ट करेंगे आप ना। अगर, अगर, अगर आपकी एक लाख भी हॉस्टल की फ़ीस होगी तो दो साल की दो लाख हुई, दो लाख आपकी फ़ीस थी, दो लाख वो चार लाख की आपकी थी। तो रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट अच्छा है अगर आपको यहाँ पे चार लाख का पैकेज भी लग गया मिनिमम। और अगर आपका अकेडमिक रिकॉर्ड बहुत अच्छा है, आप पढ़ाई में बहुत अच्छे हैं, एमबीए में भी यहाँ पे आपने बहुत अच्छा स्कोर किया, अगर आप यहाँ पे दस लाख का पैकेज स्कोर कर पाते हैं तो दस लाख के पैकेज की कंपनीज भी आती हैं, तो दस लाख का पैकेज स्कोर कर पाते हैं, फिर तो ये आपके लिए बहुत ही बेस्ट रहेगा। प्लेसमेंट वाइज भी बहुत अच्छा है आपको प्लेसमेंट, क्योंकि चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी की जो प्लेसमेंट्स है वो सीजीसी से कॉमन है, तो प्लेसमेंट में भी बहुत अच्छा है, फीस वाइज भी बहुत अच्छा है। स्टडी की बात करें तो स्टडी यार अगर देखो आप बहुत अच्छे टीचर यहाँ पे एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, स्टडी आपको खुद ही करनी पड़ेगी। स्टडी वाइज अगर आप मतलब यहाँ पे आपको सिर्फ टीचर सिलेबस वगैरह बता बता देंगे, जो सिलेबस में जितना बताया वो सिखा देंगे, लेकिन ऐसा नहीं है कि आपको बहुत ज़्यादा एक्सपोजर मिलेगा, टीचर बहुत ही अच्छे होंगे, क्योंकि आप खुद ही देख सकते हैं फीस इतनी कम है यार, तो थोड़ी बहुत कहीं ना कहीं तो लैग हो गई, तो वो स्टडी में कर सकते हैं। लोकेशन बहुत अच्छी है, चंडीगढ़ से सिर्फ दस से पंद्रह किलोमीटर दूर है, तो आप एक बहुत अच्छी लोकेशन पर रहेंगे जिससे कि आपको लोगों का अच्छा एक्सपोजर मिलेगा, इंजॉय करने के लिए भी लोकेशन बहुत अच्छी है। तो टीचर्स आपको मैंने ऑलरेडी बताया मिलेंगे आपको, लेकिन बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस टीचर नहीं मिलेंगे आपको, तीन से चार साल एक्सपीरियंस वाले टीचर्स मिलेंगे। तो वैसे ओवरऑल अगर आप देखा जाए एमबीए वर्थ करना, वर्थ रहेगा सीजीसी से करना। अगर आप एक पढ़ने वाले स्टूडेंट है या आपका बजट कम है तो एमबीए सीजीसी से करना बहुत वर्थ रहेगा, क्योंकि ये डिग्री आपकी सब जगह चलेगी, है ना। बहुत ही अच्छा रिकॉग्नाइज्ड कॉलेज है और कोई दिक्कत नहीं है, आपको बहुत ही कम पैसे में बहुत अच्छा प्लेसमेंट पैकेज मिल सकता है। तो मेरे हिसाब से तो अगर आप एमबीए करना चाहेंगे बिल्कुल वर्थ रहेगा। तो सारे पॉइंट्स मैंने आपको बता दिए है ना, एवरेज प्लेसमेंट बता दिया, एवरेज पैकेज यहाँ का रहता है four to five lakh rupees, और जो इनका मैक्सिमम पैकेज आज तक एमबीए में गया है वो अप्रॉक्सीमेट ट्वेंटी फोर लाख रुपीज़ है। जो मिला वो एक दो बच्चों को ही मिलता है यार, उस पर मत जाओ, जो एवरेज पैकेज पे जाओ, जो मैक्सिमम बच्चे प्लेस होते हैं तो वो रहते हैं कि फोर टू फाइव लाख पे ही रहते हैं मैक्सिमम बच्चे। और यहाँ पे सीट्स भी एमबीए वगैरह की थोड़ी लिमिटेड रहती हैं, तो आप जितना जल्दी हो सके अगर आप एमबीए में एडमिशन लेना चाहते हैं तो जितना जल्दी हो सके अगर आपका बजट कम है तो यहाँ पे एडमिशन लेके अपनी सीट बुक कर लो, ताकि बाद में आपको दिक्कत ना आए, क्योंकि यहाँ पे सीट फुल हो गई तो आपको एमबीए बहुत महंगी पड़ जाएगी। हॉस्टल पीजी की बात करें तो यहाँ पे आपको जो वन बी के फ्लैट है वो approximate five to six thousand rupees में मिल जाएगा। टू बी एच के फ्लैट अगर आपको लेना होगा, कॉलेजेस के आसपास बहुत सारे फ्लैट्स है, to be H K flat approximate आपको टेन टू ट्वेल्व थाउजेंड में मिल जाएगा, और थ्री बी एच के फ्लैट आपको अप्रॉक्सीमेट एटीन थाउजेंड बीच के मिल जाएगा। अगर आप पीजी की बात करते हैं तो आपको फाइव या सिक्स थाउजेंड रुपीज़ में पीजी मिल जाएगा पर मंथ, जिसमें आपका खाना भी इंक्लूड होगा और रहना भी इंक्लूड होगा। और हॉस्टल की बात करें तो हॉस्टल आपको अप्रॉक्सीमेट वन लाख रुपीज़ में पर ईयर पड़ जाएगा। जैसे कि अगर हम सर्च भी कर लेते हैं यहाँ पे CGC LANDRAN hostel fees, तो ये आपका हॉस्टल फ़ीस आ गया, ठीक है। यहाँ पे दिया हुआ है आपको जैसे one seater four seater room की जो फ़ीस है वो सिर्फ नाइन्टी थाउजेंड रुपीज़ है, मतलब वही जैसा मैंने आपको बताया था वन लाख आपकी हॉस्टल फीस लगेगी। तो दो साल की टोटल आपकी टू लाख हॉस्टल फीस लगेगी, जिसमें से आपका रहना, खाना, वाईफाई, जिम सब कुछ इंक्लूड होगा आपका हॉस्टल फीस में। तो टोटल एम बी आपको अप्रॉक्सीमेट पड़ जाएगी सिर्फ फोर लाख रुपीज़ में यहाँ से। बाकी कॉलेजेस में इतना खर्चा तीन लाख थ्री लाख रुपीज़ तो आपका एक साल का ही आ जाता है। तो आपको सब कुछ बता दिया, आई होप सारे पॉइंट्स कवर हो चुके हो। एक बार की पॉइंट्स फिर से देख लेते हैं। ब्रांच बता दी, लोकेशन बता, फीस स्ट्रक्चर बता दिया, टोटल फीस बता दिया, एडमिशन बता दिया, उसके बाद ठीक है। तो अब डिस्क्रिप्शन में आपके लिए पूरे लिंक्स वगैरह दे रखे हैं, आपको कोई भी अगर एडमिशन लेनी है, देखिए आप खुद ले एडमिशन लेना चाहते हैं, समझदार है तो यहाँ पे जा सकते हैं। ये सी जी सी jhanjeri की वेबसाइट है ना, ये भी मैं आपको बता देता हूँ। आप सर्च कर सकते हैं सी जी सी जी सी jhanjeri या सी जी सी LANDRAN, आपको किस में एडमिशन लेना है। सी जी सी jhanjeri का जो कैंपस है वो थोड़ा छोटा और बिल्कुल नया नया बन रहा है, तो सी जी सी LANDRAN का जो कैंपस है वो jhanjeri से बड़ा है, वो बहुत बड़ा वो भी नहीं है लेकिन jhanjeri से बड़ा है वो। जन-, jhanjeri अभी लेटेस्ट न्यू बन रहा है तो वो थोड़ा छोटा कैंपस है। तो अगर आपको थोड़ी फन लाइफ चाहिए तो आप सी जी सी LANDRAN में अप्लाई कर सकते हैं। सी जी सी LANDRAN में अप्लाई करेंगे और वो थोड़ा सा ज़्यादा पास भी है चंडीगढ़ से। तो अगर आप सी जी सी LANDRAN में अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप किसी सी, सिंपल सी वेबसाइट पे जाना है आपको, जैसे ये रही आपकी वेबसाइट, यहाँ पे हम क्या सर्च करेंगे सी जी सी LANDRAN, सी जी सी LANDRAN search करते ही यहाँ पे हॉस्टल फीस हटा देंगे तो ये आपके सामने यहाँ पे ये आ गई सी जी सी LANDRAN की वेबसाइट। ये वेबसाइट को पूरा खोल के आप यहाँ से सारे फंक्शन वगैरह देख सकते हैं। अगर आपको अप्लाई करना है, यहाँ पे अप्लाई नाउ को फंक्शन है, यहाँ पे अपनी इंक्वायरी करनी है तो इंक्वायरी फॉर्म पे अपना नाम डालो। यहाँ पे सी जी सी LANDRAN वाले आपको सामने से कॉल करेंगे एडमिशन के लिए और सारी हेल्प कर देंगे। अगर वाइज आपको फिर भी कोई दिक्कत आती है इसमें तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने सारे लिंक्स वगैरह दे रखे हैं, टीम सपोर्ट के लिए बैठी है व्हाट्सएप पर, वहाँ पर आप मैसेज करेंगे, आपको कोई भी डाउट है या इसमें कोई भी हेल्प वगैरह चाहिए एडमिशन लेने के लिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आप लिंक्स वगैरह फिल कर सकते हैं। ये क्वेरी इंक्वायरी फॉर्म का नीचे व्हाट्सएप के सारे लिंक्स वगैरह गिवन है। तो जल्दी से जल्दी अगर आप एम बी ए में एडमिशन लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, नीचे है ना सारे लिंक्स वगैरह ऑलरेडी गिवन है। तो आई होप आपको इस वीडियो से हेल्प मिली हो। कोई भी दिक्कत आ रही है तो आप नीचे कमेंट्स में मुझे भी पूछ सकते हैं। जितने भी लोगों के कमेंट आते हैं मैं एक एक कमेंट का रिप्लाई करता हूँ, जितने भी आपके डाउट्स हैं सारे डाउट्स क्लियर करता हूँ। तो आई होप आपको इस वीडियो से हेल्प मिली हो। तो वीडियो पसंद आई हो तो यार वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि एम बी ए के ऊपर और भी डिफरेंट मतलब कम से कम पाँच या दस कॉलेज के ऊपर मैं एम बी ए से रिलेटेड वीडियो बनाऊंगा। सिमिलर काइंड में अगर आपको एम बी ए से रिलेटेड और भी ऐसी इन्फॉर्मेशन चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा प्लेसमेंट्स के बारे में, तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखना और आपके जितने भी एम बी ए के दोस्त हैं उन सबको ये वीडियो जरूर शेयर करना। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं ऐसे अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।